हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक क्लास एट की स्टोरी पढ़ेंगे जिसका नाम है a heroine of the sea. इसे लिखा था गिलबर्ट बेरोय ने। इन्होंने इसमें एक ब्रेव लड़की की कहानी दिखाई है कि किस तरह उसने ब्रेवरी दिखा करके शिप में कभी कई लोगों की जानें बचाई थी और उन लोगों से उन्हें संतावना मिली और वो बन गई एक ब्रेवरी गर्ल। अपने पिता के साथ उसने किस तरह उन लोगों को बचाया दोस्तों, यह हम इस स्टोरी में देखेंगे। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस स्टोरी को, a heroine of the sea, जिसका कैरेक्टर्स हैं दोस्तों एक लड़की जिसका नाम है ग्रेस डार्लिंग और उसके पिता विलियम डार्लिंग। ये दो कैरेक्टर आते हैं और एक उनकी माँ है और उनके कुछ भाई बहन हैं। ये सब छोटे कैरेक्टर्स हैं। मेन कैरेक्टर है दोस्तों विलियम डार्लिंग, उसके पिता और उसकी बेटी ग्रेस डार्लिंग। तो स्टोरी स्टार्ट होती है दोस्तों कि एक लाइट हाउस में उनकी नौकरी रहती थी। उसके जो पिता थे विलियम डार्लिंग, उसका नौकरी जो होता है वो लाइट हाउस में होता है। देखिए दोस्तों, लाइट हाउस ऐसा दिखता है। ये इसलिए होता है क्योंकि इसके किनारे जो होते हैं वो मजबूत रहें और शिप जो है उस किनारे को देख पाए दूर से कि वहाँ एक लाइट हाउस है, यानी वहाँ ज़मीन है, तो उधर नहीं जाना है शिप लेकर के। इस वजह से लाइट हाउसें लगाई जाती हैं। तो विलियम डार्लिंग जो होते हैं वो उस लाइट हाउस में वर्क कर रहे होते हैं और उनकी फैमिली भी उसी लाइट हाउस में रहा करती थी। कुछ साल बाद जो विलियम डार्लिंग जो होते हैं दोस्तों, उनका ट्रांसफ़र हो जाता है एक नए लाइट हाउस में जो कि रॉकी कोस्ट में होता है, ईस्टर्न इंग्लैंड में। वहाँ पे एक ईस्टर्न इंग्लैंड में एक टापू होता है जहाँ पे वो लाइट हाउस होता है, वो काफ़ी ज़्यादा वीरान होता है। वहीं पे विलियम डार्लिंग को जॉब मिलती है कि आप लाइट हाउस में रहेंगे और वहाँ पे लाइट जला कर रखेंगे ताकि शिप्स जो समुद्र में चलेंगी उनको पता चल सके कि वहाँ पे लाइट हाउस है, यानी वहाँ पे ज़मीन है, तो उधर हमें शिप लेकर नहीं जाना है, या फिर वहाँ से कुछ मदद ले सकें। तो जब विलियम डार्लिंग और उसकी फैमिली जब वहाँ पहुँचती है तो उस टाइम ग्रेस डार्लिंग और उसके भाई बहन काफ़ी छोटे छोटे रहते हैं। वो लोग अपना जो बचपन है वो आपस में ही खेल कर बिता देते हैं क्योंकि वहाँ पे कोई और लोग नहीं हो सकते, क्योंकि वो लाइट हाउस जो होती है दोस्तों वो एक सुनसान टापू पे होता है और वहाँ पे कोई आदमी नहीं आता जाता है। तो उसी लाइट हाउस में विलियम डार्लिंग और उसकी फैमिली रहा करती थी।
सारे बच्चे जो हैं वो विलियम डार्लिंग से लंबे थे, यानी कि वो छः फुट के थे, तो उनके सारे बच्चे छः फुट दो इंच या तीन इंच के थे। पर ये जो हमारी हीरोइन है जिसका नाम है ग्रेस डार्लिंग, वो काफ़ी हाइट में छोटी थी, उसका हाइट सिर्फ 5.4 इंचेस था दोस्तों। ये ना सिर्फ पढ़ाई में छोटी थी बल्कि ये पीछे काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर थी पढ़ाई में भी। इस वजह से ये यहीं रुक जाती है और इसके जो सारे जो भाई बहन हैं वो बाहर निकल जाते हैं आगे की पढ़ाई करने के लिए। और अब सिर्फ इसके घर में बचते हैं विलियम डार्लिंग, ग्रेस डार्लिंग और उसकी माँ। ग्रेस अपने माँ बाप के साथ तो रहती थी, पर उसके उम्र का उसके पास कोई सहेली ना होने के कारण ग्रेस डार्लिंग काफ़ी वीरान में रहने वाली लड़की हो गई थी। हमेशा चुप चुप रहती, ना किसी से बात किया करती थी, ना कुछ किसी को कहा करती थी, बस अपने में ही रहा करती थी। और कभी-कभी वो अपने माता-पिता के साथ रहा करती थी और घूमा करती, बातें किया करती थी, पर वो और कोई दोस्त से नहीं मिली थी। वो एक अनजान लड़की थी, सिर्फ उसके माता-पिता ही उसकी दुनिया थी, क्योंकि उस लाइट हाउस में कोई आता जाता नहीं था दोस्तों। कई सालों दिनों के बाद एक रात आती है दोस्तों, वो रात होती है सिक्स सितंबर की 1838 का समय होता है, 1838 का ईस्वी होता है और 6 सितंबर का दिन होता है। जब वो देखती है अपने लाइट हाउस से दूर से कि जो एक शिप है वो काफ़ी ज़्यादा हिल डुल रहा है, पर उस टाइम वो देखकर इग्नोर कर देती कि सिर्फ हिल डुल ही तो रहा है। पर अचानक एक ज़ोर सी आवाज़ आती है और वो जो लड़की होती है विलियम ग्रेस की बेटी ग्रेस डार्लिंग, वो देखती है बाहर में जाकर लाइट हाउस से कि कहीं वो शिप डूब तो नहीं गया। फिर वो उसे कुछ देखती नहीं पाती है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अंधेरा होता है दोस्तों, रात हो चुकी होती है, तो उसे कुछ साफ-साफ दिखाई नहीं देता। वो काफ़ी देखने की कोशिश करती है पर वो नहीं दिखता। पर वो जो स्ट्रॉम आया था दोस्तों, उससे जो वो शिप दिखा था उसे, उसका एक्सीडेंट हो जाता है। काफ़ी ज़्यादा बड़ी-बड़ी लहरें उस शिप को डुबा देती हैं, पर उसमें से कुछ आदमी जो होते हैं वो बच जाते हैं और बाकी सारे मर जाते हैं। उसमें से कुछ औरतें होती हैं और कुछ आदमियाँ होते हैं, दोनों को मिला करके नौ लोग वहाँ पे किसी तरह अपने आप का ज़िंदगी बचा लेते हैं। अब जब सुबह होती है दोस्तों, तो जो ग्रेस होती है, ग्रेस डार्लिंग, उसे एक आदमी दिखता है दूर से।
लाइट हाउस से कि एक आदमी है चींटी की तरह वहाँ पे कुछ है, यानी वो कोई आदमी है जो कि चट्टान पे खड़ा है। उसके बाद वो देखती है कि वहाँ पे कुछ और लोग भी हैं। तो वो सबसे पहले अपने पापा के पास जाती है, विलियम डार्लिंग के पास, और कहती है, पापा पापा हमें उसे बचाना चाहिए, वो लोग वहाँ पे फंस चुके हैं, लगता है वो शिप जो मैंने कल रात को शाम को देखी थी वो रात को डूब गई है और वो वहीं पे फंस गए हैं, हमें वहाँ पे उन्हें जाकर बचाना चाहिए। तो विलियम ग्रेस के जो मदर रहती है वो कहती है, नहीं नहीं तुम लोग वहाँ नहीं जाओगे, मुझे काफ़ी डर लग रहा है। तो जो विलियम डार्लिंग की जो वाइफ थी दोस्तों, वो काफ़ी डरने लगती है कि मेरी बेटी और मेरा पति वहाँ नहीं जाएगा। विलियम डार्लिंग कहते हैं कि मैं भी वहाँ पे जा सकता था पर मैं बुजुर्ग हूँ और मेरे पास जो शिप है वो हाथ से चलता है। वो जो है दोस्तों वो ओर्स से चलता है। ओर्स जो होता है दोस्तों एक चप्पू टाइप से, जिसको कहते हैं चप्पू, कि एक लंबा सा डंडा होता है और उसमें चौड़ा सा एक बना हुआ होता है जिससे पानी को काटा जाता है और वो आगे बढ़ता है। तो वो सिर्फ उसी से बढ़ता है कि आप दोनों हाथ से जोर लगाइएगा तो हल्का सा बढ़ेगा। देखिए दोस्तों, आप पिक्चर में देख सकते हैं कि किस तरह यह आदमी चला रहा है और वो चल रहा है। तो वैसा ही वो जो चप्पू था उससे वो चलता था। तो वो विलियम डार्लिंग कहते हैं कि मैं चप्पू चलाकर वहाँ तक नहीं जा सकता अकेले, जबकि इतने बड़े-बड़े स्टॉर्म आ रहे हैं सी में, मतलब बहुत ज़्यादा बड़ी-बड़ी लहरें हो रही थी दोस्तों। तब वो जो ग्रेस डार्लिंग कहती है, मैं भी जाऊंगी पापा, मैं छोटी भले हूँ और मंद बुद्धि भी, पर मैं बहुत बहादुर से आपका काम करूँगी और ऐसा लगेगा आपको जैसे कि दो आदमी हैं और इस चल को चला रहे हैं। तो वो जो आ, उसकी वाइफ होती है दोस्तों विलियम डार्लिंग की, वो काफ़ी ज़्यादा चिंतित हो जाती है, पर अंतिम में वो कहती है कि तुम लोग अपना ख्याल रखना और ठीक से जाना। बस वो यही कह के उन दोनों को भेज देती है। अब विलियम डार्लिंग और ग्रेस डार्लिंग जो है वो उस बोट को धीरे धीरे करके चलाने लगते हैं एक एक करके, और किसी तरह वहाँ तक पहुँचने का कोशिश करने लगते हैं उस जगह तक जहाँ पे सारे लोग फंसे पड़े थे। वो लहरें इतनी बड़ी थी दोस्तों कि अचानक जब वो चलाते थे चप्पू, जब वो नीचे जाते थे लगता था वो डूब चुके हैं, और फिर वो ऊपर उठते थे, फिर नीचे जाते थे, फिर उठते थे। उसके बाद विलियम डार्लिंग थोड़ा थक जाते हैं तो ग्रेस डार्लिंग चलाने लगती है उस बोट को और वो आगे बढ़ाने लगती है। जब लोग वहाँ वहाँ पे पहुँचने वाले होते हैं दोस्तों, तब उन्हें काफ़ी ज़्यादा डर लगता है कि वहाँ पे उन लोगों को हम कैसे बचाएंगे, कि वो कुछ लोग नहीं हैं, नौ लोग हैं। तब वो लोग डिसाइड करते हैं कि पहले हम वहाँ पहुँच तो जाएं, इतने स्ट्रॉम में हम वहाँ पहुँचेंगे उसके बाद सोचना है। और जो वो ग्रेस डार्लिंग होती है ना दोस्तों, काफ़ी ब्रेवरी से अपने पिता का हेल्प करते हुए उस चप्पू को चलाते चलाते वो लोग दोनों वहाँ पे पहुँचते हैं। जब वहाँ पे वो लोग पहुँचते हैं तो देखते हैं कि वो लोग जो हैं वो काफ़ी हड़बड़ा रहे हैं। तो वो कहते हैं कि एक एक करके चढ़े वरना बोट ही गिर जाएगी। और वो जो आगे वाला आदमी था ना दोस्तों, जो चट्टान में एक आदमी उसे दिखा था ग्रेस डार्लिंग को, वो आता है सामने और उसका साथी आता है। दोनों कैप्टन होते हैं, वो बोट में आ जाते हैं और कहते हैं कि चलिए हम आपकी हेल्प करेंगे आप लोग दोनों की। और वो चार आदमी उसमें बैठ जाते हैं, दो कैप्टन होते हैं दोस्तों और एक विलियम डार्लिंग और एक ग्रेस डार्लिंग। वो लोग उस बोट में बैठ जाते हैं और जाने लगते हैं। जब वो लोग जाने लगते हैं तो कुछ औरतों को भी ले आते हैं और कहते हैं पहले हम औरतों को वहाँ पहुँचा लेंगे, उसके बाद फिर आएंगे। तो वो लोग तीन औरतों को लेकर आते हैं और एक ग्रेस को, मतलब चार औरतें होती हैं। ग्रेस डार्लिंग को भी औरतें मान लें तो चार औरतें होती हैं। उनको एक फर्स्ट ट्रिप में दो कैप्टन और एक विलियम डार्लिंग लेकर आते हैं और पहले उन लोगों को उतार लेते हैं और फिर वो जाते हैं चार आदमियों को लेने के लिए। जब वो चार आदमियों को लेकर आते हैं तब वो लोग काफ़ी ज़्यादा डरे हुए होते हैं दोस्तों, क्योंकि वो लोग काफ़ी ज़्यादा मुसीबत का सामना करके आए हुए होते हैं, मौत से लड़ के आए होते हैं कि अब हम बचेंगे कि नहीं बचेंगे इस टापू में। तो जो ग्रेस डार्लिंग होती है वो उन लोगों की मदद करती है, उन लोगों को अपने माँ के साथ रह के उन लोगों को अच्छे से खाना वगैरह देती है, कंबल वगैरह देती है और उन्हें अच्छे से रखती है ताकि वो लोग डरे नहीं और जी सकें। जब वो लोग अच्छे से थोड़ा उनके जो पानी वगैरह निकल जाते हैं, वो जो आ, उसके अंदर घुस गए थे, वो लोग आराम से रहने लगते हैं। तब वो अपने देश जगह पे लौट जाते हैं जो कि इंग्लैंड था, क्योंकि वहाँ तो कोई रहता नहीं था दोस्तों। वो लोग अपनी बस्ती में लौट जाते हैं और वहाँ पे जाकर उस विलियम डार्लिंग की ब्रेवरी की कहानी सुनाते हैं कि किस तरह विलियम डार्लिंग और एक ग्रेस डार्लिंग, एक छोटी सी लड़की ने हमारा मदद किया और वो कितने बहादुर थे। और धीरे धीरे यह बात पूरी फैल जाती है दोस्तों। और उसके बाद ग्रेस डार्लिंग और विलियम डार्लिंग को बुलाया जाता है रिवॉर्ड देने के लिए। उन्हें जब रिवॉर्ड मिलता है तो पूरी दुनिया उनकी ब्रेवरी की मिसालें देती है कि वो किस तरह वो छोटी लड़की अपने पिता को लेकर के उन लोगों की जानें बचाई थी। पर जो ग्रेस डार्लिंग होती है दोस्तों, वो छोटी बच्ची, वो ज़्यादा दिन तक नहीं जी पाई, सिर्फ पचहत्तर साल ही जी। पर आज भी दोस्तों जब भी वहाँ पे ब्रेवरी की बात होती है तब ग्रेस डार्लिंग की बात होती है कि उसके जैसा ब्रेव कोई नहीं। ऐसा वो ब्रेवरी दिखाई थी और उन लोगों को बचाई थी दोस्तों।
ग्रेस डार्लिंग को जो अवार्ड मिला था दोस्तों, वो आज भी इंग्लैंड के लोगों को याद है कि वो किस लिए मिला था और वो आज भी चर्चा करते हैं, जैसे कि ग्रेस डार्लिंग अमर हो गई उस लोगों की हेल्प करने में। और यहीं पे हमारी स्टोरी ख़त्म होती है दोस्तों। यह स्टोरी यह दिखाती है दोस्तों कि किस तरह हमें ब्रेवरी से हर चीज़ का सामना करना चाहिए और कभी नहीं घबराना चाहिए लाइफ में, क्योंकि दुनिया जो होती है दोस्तों वो उन्हीं लोगों को याद करती है जो कि अपनी छोटी सी ज़िंदगी में एक बड़ा मिसाल पेश करते हैं। क्योंकि जीवन बड़ा नहीं होना चाहिए, ज़िंदगी का हर एक लम्हा बड़े की तरह जियो दोस्तों। और यहीं पे मैं आपको यह स्टोरी सुनाना बंद करता हूँ। अगर आपको यह स्टोरी अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें दोस्तों। अगर आपको और भी स्टोरीज़ जाननी है और अच्छी अच्छी story class eight, nine, ten, graduation, UGC, MA, तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो शेयर करें दोस्तों। Thank you.